नमस्कार दोस्तों, नालंदा एकेडमी से मैं महेंद्र शुक्ला और पुनः स्वागत है आपका मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान के अंतर्गत। आपका जो मध्य प्रदेश का <coughs> सामान्य परिचय दोस्तों पढ़ रहे थे, विषय प्रदेश पढ़ रहे थे, उसमें आइए पार्ट सेकंड अपन लोग पढ़ते हैं। और इसमें दोस्तों जो आज टॉपिक लिया है वो मध्य प्रदेश की <coughs> स्थिति और विस्तार अपन ने क्या है आपका लिया हुआ है। हमारे साथ में दोस्तों बने रहिए अंत तक। इस टॉपिक से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन आपके परीक्षाओं में आते रहते हैं। आप देखेंगे कि ये क्वेश्चन आपके क्या है, टोटल आउट क्वेश्चन है। तो आइए ज़्यादा देर न करते हुए मध्य प्रदेश की स्थिति और विस्तार करते हैं। सबसे पहले <coughs> आपको बता दें, कल जो हम लोगों ने देखा था, कल आपको सबको मालूम है, कल आप लोगों ने जो मध्य प्रदेश का जो नाम और आपका उपनाम वगैरह दोस्तों क्या किए थे, आपका देखने की कोशिश की थी कि मध्य प्रदेश के क्या है, कौन कौन से आपके क्या है उपनाम है। तो दोस्तों इन उपनामों के अंतर्गत आप लोगों ने कल जो देखा था मध्य प्रदेश के अंतर्गत, उसमें किया था कि मध्य प्रदेश को टाइगर टाइगर स्टेट कहते हैं, मध्य प्रदेश को आपका <coughs> जनजाति प्रदेश भी दोस्तों कहते हैं, मध्य प्रदेश को नदियों का मायका भी क्या है कहा जाता है। ये सब दोस्तों क्या किया था आप लोगों ने कल देखा था। और <coughs> इसके अंतर्गत क्या है अपने कोशिश की थी, लगभग ये पूरा टॉपिक आपका क्या है हो भी गया था, ठीक है ना। आज दोस्तों आप लोग क्या है मध्य प्रदेश की ये थोड़ा सा स्थिति और विस्तार पढ़ने आए हैं। हालांकि स्थिति विस्तार में कल थोड़ा सा हल्की सी अपनी चर्चा हो गई थी, लेकिन फिर भी आज ये कोशिश कर रहे हैं कि क्या हो जाए और अच्छे से क्या है ये टॉपिक आपका हो जाए। तो चलिए दोस्तों ये बातों बातों में आपका क्या हो गया, ये आपका एमपी का थोड़ा सा हल्का सा ये मैप भी आपका क्या है ये हो गया है, और ये आपका बस ये हो गया आपका मैप। यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें <coughs> कल जैसा कि आप लोगों ने डिस्कस किया था कि मध्य प्रदेश भारत के उन पांच राज्यों में है। ध्यान करें, भारत के क्या है दोस्तों, पांच राज्य हैं जो भू आवेष्टित हैं। <coughs> मतलब इनकी सीमा ना तो दोस्तों किसी देश से छूती है और ना ही क्या है आपका ये समुद्र से छूती है। ऐसे पांच राज्य अपने क्या है भारत में हैं, और वो पांच राज्य एमपी से ही शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश के बाद आपका ये हरियाणा है, चलिए आपका ये छत्तीसगढ़ भी है, और इसके अलावा दोस्तों ये झारखंड भी है, झारखंड भी है और दोस्तों क्या आपका ये तेलंगाना है। तो ये <coughs> पांच राज्य हैं जिनकी जो सीमा ना तो समुद्र से छूती, ना ही किसी देश से क्या है आपका छूती है। कल अपन जो कि देख चुके थे। मध्य प्रदेश की सीमा से लग भी दोस्तों क्या है आपका ये पांच राज्य क्या है मध्य प्रदेश की सीमा से क्या है आपका लगे हैं। यहाँ <coughs> कल अपन ने कोशिश की थी कि ये मध्य प्रदेश के दोस्तों उत्तर में ये उत्तर प्रदेश है, जानते हैं आप लोग। मध्य प्रदेश के पूर्व में आपका ये छत्तीसगढ़ है। मध्य प्रदेश के दक्षिण में आपका सब जानते हैं आप लोग ये महाराष्ट्र है। मध्य प्रदेश के जो पश्चिम में यहाँ दो ज़िले <coughs> जो छूते हैं, झाबुआ अलीराजपुर, यहाँ दोस्तों ये गुजरात है। यहाँ पश्चिमोत्तर में दोस्तों राजस्थान है। यहाँ पे क्या है, यहाँ से लेके आपका क्या है ये राजस्थान है। तो ये आप लोगों ने क्या किया था, ये कल देखने की क्या है आपका कोशिश की थी। चलिए गुजरात आपका यहाँ आ जाएंगे, यहाँ लिख देते हैं। चलिए कल आपको <coughs> अगर याद हो तो कल आप लोगों ने मध्य प्रदेश का सबसे उत्तरी जिला भी आपका देखा था, यहाँ ये मुरैना है, इसको भी कल आप लोगों ने क्लियर किया था। मध्य प्रदेश का दोस्तों सबसे दक्षिणी जिला जो यहाँ बुरहानपुर है दोस्तों, ये भी अपन ने क्या किया था, ये देखा था। इसके अलावा मध्य प्रदेश का जो पूर्वी जिला है ये दोस्तों सिंगरौली है, इसको भी क्या किया था अपन लोगों ने ये देखा था। फिर मध्य प्रदेश का जो आपका पश्चिमी जिला यहाँ अलीराजपुर है, ये भी अपन ने क्या किया था, ये देखा था, अलीराजपुर, ये भी दोस्तों क्या आपका देखा था। चलिए तो यहाँ ये ये वाला आपका पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण क्या है का जिला भी अपन लोगों ने क्या है ये देख लीजिए है आपका, ये हो गया। यहाँ मध्य प्रदेश की <coughs> पूर्व से पश्चिम और उत्तर से दक्षिण दोस्तों क्या है लंबाई भी अपन लोगों ने क्या है कल कर ली थी कि ये मध्य प्रदेश जो उत्तर से जो दक्षिण जो लंबा है और जो मध्य प्रदेश दोस्तों क्या है ये पूर्व से जो पश्चिम जो <coughs> लंबाई है ये अपन लोगों ने दोस्तों सबको मालूम है 870 किलोमीटर और ये 605 किलोमीटर दोस्तों क्या है ये देखी थी अपन लोगों ने। इसके अलावा <coughs> आपको याद हो अपन लोगों ने इंडिया की भी लंबाई दोस्तों देखी थी कि ये इंडिया उत्तर से दक्षिण अधिक लंबा है, पूर्व से पश्चिम ये कम लंबा है, ठीक है ना। वहाँ भारत में अपन लोगों ने देखा था कि जो उत्तर से दक्षिण जो भारत की लंबाई है ये आपका बत्तीस तैंतीस है और आपका क्या है बत्तीस चौदह है सॉरी, और जो आपका पूर्व से पश्चिम है वो आपका उनतीस <coughs> तैंतीस है। ये अपन लोगों ने क्या है कल भारत की भी लंबाई देखी थी। भारत का पूर्वी अपना क्षेत्र भी देखा था, अरुणाचल प्रदेश में बुलांगू वो भी देखा था। पश्चिमी बिंदु आपका सरकरी गुजरात में वो भी देखा था। भारत का सबसे उत्तरी बिंदु अपन लोगों ने देखा था ये इंदिरा कौल जम्मू कश्मीर में, और सबसे दक्षिणी बिंदु अपन लोगों ने केप कैमरून भी दोस्तों देखा था जो आपका तमिलनाडु में है। और दक्षिणतम बिंदु इंदिरा पॉइंट जो कार सॉरी ग्रेट निकोबार में है, उसको भी दोस्तों क्या किया था अपन लोगों ने कल देखा था। चलिए तो ये आपका सीमा से लगे राज्य हो गए। और कल आप लोगों ने चर्चा की थी दोस्तों कि उत्तर प्रदेश से मध्य प्रदेश के करेंगे अपन लोग ये जो उत्तर प्रदेश से जो ज़िले छूते हैं, ये चौदह ज़िले छूते हैं, जो छत्तीसगढ़ से ज़िले छूते हैं छः ज़िले छूते हैं, महाराष्ट्र से दोस्तों नौ ज़िले मध्य प्रदेश के छूते हैं, राजस्थान से दस ज़िले छूते हैं, यहाँ गुजरात से दोस्तों आपको बता दें ये दो ज़िले <coughs> क्या है ये स्पर्श करते हैं। चलिए ये हो गया। इसके बाद दोस्तों अपन आएंगे, ये आपका सबसे पूर्व पश्चिम हो गया। ग्लोब थोड़ा सा <coughs> आ जाइए कि ग्लोब में जो स्थित है आपका मध्य प्रदेश, ये कल अपन ने चर्चा की थी कि ग्लोब में क्या है आपका मध्य प्रदेश है, उत्तर और पूर्वी गोलार्ध में क्या है आपका ये स्थित है। ये कल अपन ने क्या किया था, ये पिछली क्लास में कर लिया था, ग्लोब बना के भी इसको क्या है क्लियर किया था। मध्य मध्य प्रदेश की जो भौगोलिक स्थिति है दोस्तों, जो भारत में भौगोलिक स्थिति है, ये दक्षिण के प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत आता है। दक्षिण के प्रायद्वीपीय पठार के अंदर क्या है दोस्तों, ये मध्य प्रदेश आता है। ये प्रायद्वीप पठार <coughs> कहलाता है। जानते हैं आप लोग कि ऐसा भूभाग जो तीनों से दोस्तों क्या है आपका ये <coughs> समुद्र से घिरा हो, उसे प्रायद्वीप पठार क्या है आपका कहते हैं। ये स्वाभाविक है, ये आपका ये ये यहाँ आप लोग आएंगे इस प्रकार से। ये जानते हैं आप लोग, ये बंगाल की खाड़ी है, यहाँ ये अरब सागर है, ये आपका हिंद महासागर है। तो प्रायद्वीप, द्वीप नहीं बल्कि प्रायद्वीप है। तो मध्य प्रदेश इस प्रायद्वीप पठार का क्या है दोस्तों, भौगोलिक दृष्टि से क्या है आपका ये भाग है। भारत के जो पांच भौतिक <coughs> विभागों में विभाजित किया जाता है, उसमें दोस्तों क्या है आपका जो 16 लाख वर्ग किलोमीटर एरिया जो दक्षिण के प्रायद्वीप के पठार का सबसे अधिक जो क्षेत्रफल है इंडिया में, उसके अंतर्गत क्या है दोस्तों भौगोलिक दृष्टि से मध्य प्रदेश आता है। तो ये भौगोलिक दृष्टि से जो मध्य प्रदेश की स्थिति है दोस्तों, यहाँ आ गए पुल्लो, जो भौगोलिक दृष्टि से स्थिति है वो आपका क्या है, ये दक्षिण के प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत क्या है आपका दोस्तों है। आप सब जानते हो कि प्रायद्वीप पठार की जो उत्तरी सीमा है वो वहाँ राजस्थान में अरावली पर्वत है, अपने हम मध्य प्रदेश में दोस्तों ये <coughs> विंध्य पहाड़ियाँ, बुंदेलखंड के पठार है, वहाँ आपके क्या है राजमहल की पहाड़ियाँ, ये भारत की क्या है प्रायद्वीप पठार की उत्तरी सीमा दोस्तों बनाती हैं, उसके नीचे क्या है आपका ये एमपी है। यहाँ आप सब जानते हैं कि <coughs> कल अपन ने चर्चा की थी कि मध्य प्रदेश में दोस्तों दोस्तों जो कर्क रेखा है, कर्क रेखा सब जानते हैं आप लोग, पंद्रह जिलों से होकर क्या होती है आपकी ये गुजरती है। और ये मध्य प्रदेश को दो <coughs> बराबर भागों में क्या है दोस्तों बांटती है, ठीक है ना। तो बाद में देखेंगे अपन लोग कि ये कर्क रेखा जो है नर्मदा नदी के समानांतर भी है, मध्य प्रदेश को दो भागों में दोस्तों क्या करती है ये बांटती है। और यहाँ सतपुड़ा पर्वत श्रेणी और विंध्य पर्वत श्रेणी के बीच में दोस्तों नर्मदा सोन घाटी है आपका, विशेषकर नर्मदा घाटी है। ये भी अपन लोग क्या करेंगे थोड़ा सा आ, आगे आएंगे तो और क्लियर करके देख लेंगे जब आपके क्या है ये <coughs> भौगोलिक पक्ष में और आगे बढ़ेंगे। लेकिन फिलहाल आपका ये स्थिति में आपको आप लोगों ने देखा है कि ये दक्षिण के प्रायद्वीप पठार का कैसे क्या है मध्य प्रदेश भाग है, ये आपका क्या है प्रायद्वीपीय पठार है। यहाँ थोड़ा सा आपको बता दें ये <coughs> भूवैज्ञानिक दृष्टि से मध्य प्रदेश क्या है ये प्राचीन गोंडवाना लैंड का भाग है। गोंडवाना लैंड का क्या है, ये भाग है। यहाँ <coughs> आपको बता दें ये जो गोंडवाना लैंड का भाग है ये पूरा <coughs> भारत और विशेषकर दक्षिण के प्रायद्वीप पठार क्या है दोस्तों, ये गोंडवाना लैंड का क्या है भाग है। ये थोड़ा सा आपको बता दें, ये क्या जर्मन विद्वान थे और उन जर्मन विद्वान का नाम था दोस्तों वेगनर। वेगनर ने आपको बता दें ये <coughs> एक सिद्धांत दिया है आपका महाद्वीपों महासागरों की उत्पत्ति का दोस्तों सिद्धांत दिया। उसमें ये <coughs> उन्हें कहा गया है, हालांकि ये सिद्धांत आपका ये लगभग 1918-19 में दोस्तों क्या है दिया था। उसमें इसमें बताया था कि जब पृथ्वी स्वाभाविक है आपका का निर्माण तारे से हुआ है, सूर्य से हुआ है। जब बोले पृथ्वी निकली थी आपका सूर्य से जब <coughs> पृथ्वी का निर्माण हुआ था तो पृथ्वी पर क्या है दोस्तों दो ही भाग थे। एक जो जल भाग था दोस्तों उसको कहते थे पैंथलाजा, और जो स्थल भाग थे इनको कहा है उन्होंने पेंजिया। सीधा सीधा ये है कि जब पृथ्वी का निर्माण हुआ तो पृथ्वी क्या है चार अरब वर्ष तक, आप सब जानते हैं पृथ्वी की जो आयु है वो लगभग चार दशमलव छः अरब साल है आपका। तो यहाँ जब पृथ्वी का निर्माण हुआ तो चार अरब वर्ष तक क्या रही पृथ्वी आग का गोला रही, उसके बाद ठंडा होना स्टार्ट हुई। तो उसके बाद जब ठंडा होना स्टार्ट हुई तो उसमें बताते हैं कि लगभग ये जो आपका कार्बनी <coughs> फेदस योग है और ये जो कार्बनी फेदस योग है दोस्तों लगभग 35 से 22 करोड़ साल तक आता है। तो बताते हैं ये वेगनर के अनुसार है आपका, ये बताते हैं कि इस समय आपका ये पेंजिया उपस्थित था। 35 करोड़ साल तक से लेकर के 22 करोड़ तक क्या है आपका पेंजिया और पैंथलाजा था। ये पैंथलाजा दोस्तों ये जल भाग था और पेंजिया क्या था आपका ये ये स्थल भाग था, स्थल भाग था। फिर आप सब जानते हैं कि पृथ्वी क्या है आपका ये अपनी धुरी पर घूम रही है और साथ में क्या है आपका ये सूर्य का भी क्या कर रही चक्कर लगा रही है। तो अपनी धुरी का घूमने सूर्य के चक्कर लगाने के कारण दोस्तों क्या हो गया, ये जो पेंजिया है इसमें आपको बता दूं थोड़ा सा विकृति आ गई। इसमें क्या है विकृति आ गई और लगभग ये पेंजिया डमरू के आकार का क्या है दोस्तों ये हो गया। और धीरे धीरे <coughs> क्या होगा ये आपको बता दें ये पेंजिया क्या हो गया आपका ये दो भागों में क्या होगा दोस्तों ये विभक्त हो गया। तो जो उत्तरी भाग था इसको बोलते थे, इन्हीं के अनुसार है पूरा अंगारा लैंड, और जो दक्षिणी भाग था उसको बोलते थे आपका गोंडवाना लैंड, इनने नाम दिया। और इन्होंने ये बताया कि ये आपका ट्रियासिक काल में आज से लगभग 22 से <coughs> 18 करोड़ साल तक क्या है साल पहले तक ये आपका क्या है दो भागों में बढ़ चुका था। ये पूरे उत्तरी भाग अंगारा लैंड और दक्षिणी भाग क्या है दोस्तों गोंडवाना लैंड। फिर लगभग <coughs> इनमें भी क्या हो, अच्छा ये जो पैंथलाजा जो जल था दोस्तों ये क्या हो गया आपका ये अंगारा लैंड गोंडवाना लैंड के बीच में भी क्या है आपका ये जल आ गया। और ये इसको बोलने लगे जो जो यहाँ सागर था उसको बोलते थे तीर्थ सागर।
टेथिस सागर। और आप सब जानते हो आज जो हिमालय है, पहले वहाँ एक विशाल सागर टेथिस सागर हिलोरे में आता था, हिमालय की जगह आता है आपका कि हिमालय ये <coughs> किस जगह था जहाँ टेथिस सागर है उससे निर्माण हुआ है आपका हिमालय। चलिए, तो ये आपका क्या है, ये अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड आपका क्या है, ये <coughs> दो भाग थे। फिर यहाँ अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड में भी दोस्तों क्या हो गए आपके, लगभग आज से साढ़े छः करोड़ साल पहले ये भी क्या होगा दोस्तों, दो भागों में बट गया। तो अंगारा लैंड ये उत्तरी अमेरिका, ये ग्रीनलैंड, ये यूरोप, एशिया आपका ये रूस वगैरह, ये चाइना वगैरह। और जो थोड़ा गोंडवाना लैंड था इसका दक्षिणी अमेरिका, ये अफ्रीका महाद्वीप, ये भारत, ऑस्ट्रेलिया। तो इस प्रकार से क्या हो गया, ये गोंडवाना लैंड के पार्ट जो हैं दोस्तों, ये दक्षिण अमेरिका है, अफ्रीका है, और आपका क्या है ये भारत है, ऑस्ट्रेलिया वगैरह है, इंडोनेशिया वगैरह है, ये आपका क्या है दोस्तों, ये गोंडवाना लैंड के भाग हैं। तो यहाँ भारत का ये प्रायद्वीप पठार जो सबसे पुराना है ये दोस्तों, ये भी गोंडवाना लैंड का भाग है और मध्य प्रदेश स्वाभाविक उसमें स्थित है। तो आपका क्या है, मध्य प्रदेश भी क्या हो गया आपका ये प्राचीन गोंडवाना लैंड का भाग कहलाया। तो हम <coughs> ये कोशिश की गई आपको कि ये गोंडवाना लैंड का भूवैज्ञानिक संरचना की दृष्टि से कैसे मध्य प्रदेश क्या है आपका ये भाग कहलाया, ये अपन लोगों ने क्या है थोड़ा सा ये कोशिश की है। चलिए दोस्तों, तो अपन लोग <coughs> और आगे बढ़ते हैं। यहाँ स्वाभाविक है मध्य प्रदेश का कोई भी आपका जब पढ़ते हैं तो क्षेत्रफल जनसंख्या नॉर्मल चीज़ है, थोड़ा सा अपन को देखना चाहिए हल्का सा। तो जो मध्य प्रदेश का जो दोस्तों क्षेत्रफल है, जानते हैं आप लोग, ये थ्री जीरो एट तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बावन दोस्तों क्या है ये वर्ग किलोमीटर है, ये मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल है। और आप सब जानते हो ये जो मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल है ये भारत के कुल क्षेत्रफल का 9.38 परसेंट है, नौ दशमलव अड़तीस प्रतिशत क्या है आपका <coughs> इंडिया का क्षेत्रफल क्या है दोस्तों मध्य प्रदेश में। जिस प्रकार से आप सब जानते हो ये पूरे जो पृथ्वी का ग्लोब का एरिया है वो आपका इक्यावन करोड़ वर्ग किलोमीटर है। फिर उसमें जो स्थल भाग है वो चौदह दशमलव नवासी करोड़ वर्ग किलोमीटर है। और स्थल भाग में से भारत का क्षेत्रफल जानते हो आप लोग बत्तीस लाख सतासी हज़ार छः सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर, वो टोटल विश्व के क्षेत्रफल का जो है 2.4 परसेंट है। जिस प्रकार से विश्व के क्षेत्रफल में <coughs> स्थलीय भाग में भारत 2.4 परसेंट आता है, उस प्रकार से भारत के कुल एरिया में मध्य प्रदेश का जो तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है दोस्तों, ये nine point three eight percent का है इंडिया में आपका ये बैठता है। और <coughs> थोड़ा सा आपको बता दें, क्षेत्रफल की दृष्टि से आपका जो मध्य प्रदेश का है नॉर्मल चीज़ है, ये दूसरा स्थान है आपका। ये कौन सा स्थान है, ये <coughs> देश में आपका क्या है, ये भारत में दूसरा आपका स्थान क्या है आपका ये आता है। तो स्वाभाविक है <coughs> जब दूसरा स्थान आता है तो भारत के टॉप फाइव आपका क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन कौन से क्या है आपका ये राज्य है। तो स्वाभाविक है आपका ये सबसे पहला क्षेत्रफल में जो राज्य है दोस्तों, सबसे बड़ा राज्य आपका राजस्थान है। नॉर्मली है अपन को मालूम होना चाहिए। और जो राजस्थान है तो स्वाभाविक है आपका, अगर करना हो तो कर लीजिए। वैसे राजस्थान वालों के लिए है, राजस्थान का क्षेत्रफल है लगभग तीन लाख बयालीस हज़ार किलोमीटर के वर्ग किलोमीटर के क्या है आपका ये आसपास है, ठीक है ना। फिर इसके बाद दोस्तों आपका क्या है ये सॉरी दूसरे नंबर पे क्या आपका मध्य प्रदेश है, जिसका क्या है तीन सौ आठ दो सौ बावन क्या है दोस्तों वर्ग किलोमीटर है। फिर इसके बाद आपका क्या है ये ये महाराष्ट्र है, फिर इसके बाद उत्तर प्रदेश है। यहाँ आपको बता दें क्षेत्रफल में टॉप फाइव राज्य होते थे वो आपका राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, फिर महाराष्ट्र है, फिर उत्तर प्रदेश है। इसके बाद दोस्तों क्या है आपका ये जम्मू कश्मीर आता था। ध्यान रहे पाँचवें नंबर पर जम्मू कश्मीर आता था। और आपको सबको मालूम है जम्मू कश्मीर लद्दाख क्रमशः दो केंद्र शासित प्रदेश आपके हो गए हैं। तो पाँचवें नंबर पर जो क्षेत्रफल में है टॉप फाइव में आपका क्या है दोस्तों ये गुजरात आ जाएगा। तो थोड़ा सा क्या है आपका ये पुरानी किताब में <coughs> हालांकि जम्मू कश्मीर दे रहे हैं, आप अपने हिसाब से करना है अपन को, ठीक है ना। तो अब भारत का पांचवा सबसे बड़ा राज्य जो क्षेत्रफल में <coughs> जो जम्मू कश्मीर था वो न होकर क्या हो गया आपका ये गुजरात हो गया है। तो क्षेत्रफल में पांच सबसे बड़े राज्य, नंबर एक राजस्थान जो लगभग तीन लाख <coughs> बयासी बयालीस हज़ार वर्ग किलोमीटर है। फिर दूसरे नंबर पर दोस्तों मध्य प्रदेश है, तीसरा महाराष्ट्र है, चौथा उत्तर प्रदेश है, पांचवा क्या है दोस्तों ये गुजरात है। तो इस क्षेत्रफल में पांच सबसे बड़े राज्य, ये भी आपको क्या करना है हल्का सा ये देखना है। इसके बाद दोस्तों <coughs> जो मध्य प्रदेश की जनसंख्या है वो जानते हो आप लोग, सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ नौ, ये आपका क्या है दोस्तों ये मध्य प्रदेश की जनसंख्या है। और मध्य प्रदेश की जनसंख्या जो भारत की जनसंख्या में है वो लगभग छः परसेंट है। और जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का दोस्तों आपको बता दें ये पांचवा क्या है आपका ये भारत में स्थान है। तो स्वाभाविक है आपका जो <coughs> शुरू के जो पांच राज्य है वो भी अपन को क्या करना है ये देखना है, तो उसको भी क्या कर लीजिए थोड़ा सा ये देख लीजिए। तो आ, सबसे पहले जनसंख्या की दृष्टि से दोस्तों उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है सब जानते हो आप लोग लगभग उन्नीस करोड़ अंठानवे लाख के आसपास क्या है दोस्तों ये उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है। उन्नीस दशमलव अंठानवे करोड़ के है आपका ये उत्तर प्रदेश की जनसंख्या है। फिर इसके बाद आपका ये <coughs> महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र की जनसंख्या लगभग ग्यारह करोड़ है, ठीक है ना, याद हो जाए तो ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों ये बिहार है, बिहार की जनसंख्या लगभग नौ करोड़ के आसपास है। फिर उसके बाद क्या है दोस्तों ये पश्चिम बंगाल है और पश्चिम बंगाल की जनसंख्या लगभग आठ करोड़ के आसपास है। और उसके बाद पाँचवा स्थान दोस्तों क्या है आपका ये मध्य प्रदेश है। तो क्षेत्रफल और <coughs> जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का स्थान और मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल तीन सौ आठ दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर है आपका है, तीन लाख आठ हज़ार दो सौ बावन वर्ग किलोमीटर। और जो जनसंख्या है सात लाख छब्बीस सॉरी सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ नौ आपके क्या है ये जनसंख्या है। और ये टोटल भारत की जनसंख्या की दोस्तों छः परसेंट है। ये 2011 की <coughs> जनगणना के अनुसार है। अभी आपके इक्कीस के आंकड़े दोस्तों अभी आए नहीं हो, बाद में देखेंगे। और क्षेत्रफल तो आपका चलता रहेगा, ये नहीं बदलना है। जो बदलना था वो जम्मू कश्मीर का कर लीजिए आपकी। अब जम्मू कश्मीर की जगह क्या हो गया आपका, ये गुजरात आपका क्या है ये हो गया है। तो <coughs> ये दोस्तों अपन ने क्या किया है, ये मध्य प्रदेश की स्थिति और विस्तार को <coughs> देखने क्या है कोशिश की है। आइए फिर से थोड़ा सा क्या है एक नज़र और इस पर क्या कहते हैं अपन लोग डालते हैं। सबसे पहले है आपका जो मध्य प्रदेश का सामान्य परिचय दोस्तों पार्ट टू अपन लोग पढ़ रहे हैं। पिछले <coughs> टॉपिक में जो देखा था मध्य प्रदेश का दोस्तों अपन ने गठन देखा था, सब जानते हो आप लोग। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का गठन हुआ था, गुरुवार उस दिन दिन था आपका। बाद में गठन कैसे हुआ ये अलग से टॉपिक आपका बनाएंगे, ठीक है। मध्य प्रदेश का स्वाभाविक है जो पूर्व नाम था सेंट्रल प्रोविंस बड़ा था, वो कल देख चुके। पूर्व राजधानी जो थी वो नागपुर थी आपकी। फिर उसके बाद जो वर्तमान राजधानी आपकी ये <coughs> भोपाल है, ये एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को ही क्या हो गई थी आपकी, बन चुकी थी। और भोपाल जब राजधानी बनी तो जिला नहीं था दोस्तों, ये उन्नीस सौ बहत्तर में सीहोर से निकल कर जिला बना आपका, ठीक है ना। तो ये आपका हो गया। फिर मध्य प्रदेश के जो उपनाम थे, उपनाम में जानते हो सबसे ज़्यादा टाइगर है तो टाइगर स्टेट भी कहते हैं, सोया प्रदेश भी मध्य प्रदेश को बोलते हैं, मध्य प्रदेश को जनजाति प्रदेश भी कहते हैं, लघु भारत भी कहते हैं, हृदय प्रदेश भी कहते हैं दोस्तों। और आपका ये <coughs> नीमराज भी कहा गया है, जनजाति प्रदेश भी कहा गया है, वन राज्य भी कहा गया है। ये सब क्यों कहे गए हैं, कैसा क्या है, ये कल विस्तृत रूप से क्या किया था आप लोगों ने देखने की क्या है ये कोशिश की थी, ठीक है ना। और ये भी किया था आप लोगों ने, लेकिन फिर भी देख लीजिए भू आवेष्टित राज्य ऐसे राज्य जिनकी सीमा न दोस्तों किसी दूसरे देश से छूती है न समुद्र से छूती है, उनमें मध्य प्रदेश हैं। ऐसे पांच राज्य आपके क्या है ये हैं, मध्य प्रदेश राज्य झारखंड, तेलंगाना, हरियाणा और छत्तीसगढ़। मध्य प्रदेश की जो सीमा लगी है पांच राज्यों से लगी है। ये उत्तर प्रदेश से दोस्तों चौदह राज्य छूते हैं मध्य प्रदेश के, ठीक है ना। ये <coughs> मुरैना ऐसा जिला है जो यूपी और राजस्थान दोनों छूता है, ये मुरैना की स्थापना यूपी है। फिर दोस्तों यहाँ सिंगरौली तक यूपी है, फिर सिंगरौली के बाद छत्तीसगढ़ आ गया, तो यहाँ तक <coughs> चौदह जिले हो गए, जिलेवार अध्ययन पढ़ेंगे। फिर दोस्तों ये छत्तीसगढ़, यहाँ जो बालाघाट जिला है, यहाँ पर छत्तीसगढ़ सिंगरौली से बालाघाट तक है आपका, ये छः जिले छूते हैं। फिर दोस्तों महाराष्ट्र से नौ जिले छूते हैं जो बालाघाट से और आपका क्या है यहाँ तक आपका ये अलीराजपुर तक <coughs> आ जाते हैं। फिर यहाँ अलीराजपुर झाबुआ दोस्तों क्या है गुजरात से छूते हैं। फिर इसके बाद राजस्थान से दोस्तों नौ जिले क्या कहते हैं छूते हैं। लंबाई की दृष्टि से मध्य प्रदेश की सर्वाधिक सीमा आपकी क्या है ये राजस्थान से छूती है। और आपकी क्या है अगर जिले बार जिले आ जाए तो चौदह जिले सर्वाधिक क्या है आपका ये मध्य प्रदेश के यूपी से क्या कहते हैं दोस्तों ये छूते हैं। सबसे अधिक अंतर राज्य जो आपका ये जिला है अपने यहाँ का वो दोस्तों क्या है आपका अलीराजपुर है, ठीक है ना। सबसे कम हमने आपको बताया था सिवनी है, कल इसमें क्या हो चुकी है अपनी ये चर्चा हो चुकी है, ठीक है ना। फिर मध्य प्रदेश की उत्तर पश्चिम पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण लंबाई भी दोस्तों क्या है अपन लोग ये देख चुके हैं, 870 और 605 किलोमीटर आपकी क्या है ये लंबाई है क्रमशः। मध्य प्रदेश <coughs> का जो आकार कल देखा था, ये जो दोस्तों आकार है वो आयताकार था। आकार कल देखा था वो कैसा था आपका ये आयताकार। अगर आयताकार दोस्तों ना मिले तो विषम चतुर्भुज भी क्या कह सकते हैं, ये भारत के संदर्भ में है। मध्य प्रदेश का दोस्तों ढाल है ये उत्तर पूर्वी क्षेत्र में क्या है ढाल है। इस प्रकार से क्या है दोस्तों ये मध्य प्रदेश का क्या है आपका ये ढाल है, ये देखिएगा। इस प्रकार से भारत का जो ढाल है ये पूर्व की ओर है, लेकिन मध्य प्रदेश का ढाल आपका क्या है उत्तर की ओर क्या है दोस्तों ये ज़्यादा बैठता है, तो ये भी थोड़ा सा करिएगा, ठीक है ना। फिर ये ग्लोब में मध्य प्रदेश उत्तर और पूर्वी <coughs> गोलार्ध में है। कल अपोलो ने पूरा गोलार्ध समझाया था कि कैसे भूमध्य रेखा के ऊपर उत्तरी गोलार्ध है और नीचे दक्षिण गोलार्ध है, और <coughs> ग्रीनविच रेखा के पूर्व में पूर्वी गोलार्ध है और पश्चिम में पश्चिमी गोलार्ध है। ये कल अपन ने क्या देखने की कोशिश की थी, अच्छे समझ में आ गया होगा। कल का वीडियो दोस्तों जरूर देखिएगा, कल का वीडियो आज का दोनों मिला के देखिएगा तो बहुत कुछ आपका तैयार हो जाएगा। फिर अगली क्लास में और भी अपन चलेंगे। फिर दोस्तों यहाँ मध्य प्रदेश भौगोलिक दृष्टि से दक्षिण के प्रायद्वीपीय पठार का भाग है। दोस्तों <coughs> प्रायद्वीप ऐसा क्षेत्र भौगोलिक क्षेत्र कहलाता है जो तीन ओर से जल राशि से घिरा हो, यानी कि तीन ओर से समुद्र से घिरा हो, उसे क्या कहते हैं प्रायद्वीप कहते हैं। जानते हैं आप लोग जो चारों ओर से जल से घिरा हुआ भू भूखंड जो होता है उसे द्वीप कहते हैं। और ऐसी जलराशि जो तीनों से स्थल से घिरी होती है उसे दोस्तों खाड़ी कहते हैं। और खाड़ी का उल्टा क्या होता है आपका ये प्रायद्वीप होता है, यानी कि प्रायद्वीप तीन ओर से जल से घिरा हुआ भाग होता है। तो भारत का दक्षिण का प्रायद्वीपीय भाग है दोस्तों, उसका एमपी क्या है पार्ट है। किस दृष्टि से? ये भौगोलिक दृष्टि से प्रायद्वीप पठार का भाग है। लेकिन जब भूवैज्ञानिक संरचना अपन लोग आते हैं तो ये थोड़ा विश्व लेवल पे चलते हैं। और वैगनर और टेलर का दोस्तों जो महाद्वीपीय विस्थापन का जो सिद्धांत है जो आपका <coughs> उसने बताया था आपका ये, तो ये गोंडवाना लैंड अंगारा लैंड, ये आपका ये पे, पेंजिया पैंथलाजा, फिर पेंजिया गोंडवाना लैंड अंगारा लैंड के रूप में बटा। और गोंडवाना लैंड का जो पार्ट है वो आपका क्या है दोस्तों मध्य प्रदेश का पूरा भाग है। और गोंडवाना लैंड के अंतर्गत <coughs> आपका दक्षिणी अमेरिका आता है, अफ्रीका महाद्वीप आता है, भारत आता है, ऑस्ट्रेलिया दोस्तों क्या है ये भी आपके गोंडवाना लैंड में आते हैं। चलिए तो वो लोग भी पढ़ते होंगे तो वो भी बताते हैं अपने आप को भूवैज्ञानिक दृष्टि से हम लोग क्या है गोंडवाना लैंड के भाग है। और अंगारा लैंड में दोस्तों उत्तरी अमेरिका आता है, ग्रीनलैंड आता है, यूरेशिया वगैरह यूरोप वगैरह क्या है आपका ये अंगारा लैंड के क्या है दोस्तों भाग हैं। ये जहाँ तेथिस सागर था, तेथिस सागर की जगह दोस्तों क्या है हिमालय है, नवीन बलि पर्वतों का क्या हुआ दोस्तों निर्माण हुआ, ठीक है ना, विशेष रूप से आपका हिमालय, ठीक है ना, ये आपका हो गया। फिर इसके बाद अपन लोगों ने मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल देखा। क्षेत्रफल आपके की दृष्टि से भारत और मध्य प्रदेश का दूसरा स्थान है और भारत के कुल क्षेत्रफल का मध्य प्रदेश में 9.38 परसेंट दोस्तों क्या है आपका क्षेत्रफल एमपी के हिसाब से बैठता है, ठीक है ना। और राजस्थान का क्षेत्रफल सबसे अधिक है, ये लगभग तीन लाख तीन लाख बयालीस हज़ार है। दूसरे नंबर पर दोस्तों आपका मध्य प्रदेश है, तीसरे नंबर महाराष्ट्र है, चौथे नंबर पर यूपी है, फिर गुजरात है, पाँचवें नंबर पर <coughs> दोस्तों जम्मू कश्मीर था, क्योंकि वो आपका अलग अलग हो गया है, लद्दाख और कश्मीर अलग हो गया, इसके बाद से गुजरात पाँच नंबर पर अपन लोग करेंगे, ठीक है ना। यहाँ दोस्तों जनसंख्या मध्य प्रदेश के साथ छब्बीस छब्बीस नॉर्मल चीज़ है, जानते हैं आप लोग सब लोग, है ना, सब जानते हैं, शायद कोई भी तैयारी करता हो ना जानता हो, लेकिन एक बार दोहरा लीजिए, रिवीजन हो जाएगा आपका। तो जो जनसंख्या है सात करोड़ छब्बीस लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ नौ है, जो देश की जनसंख्या के छः परसेंट है। जनसंख्या की दृष्टि से मध्य प्रदेश का भारत में पाँचवां स्थान है। भारत के टॉप फाइव जनसंख्या में जो दोस्तों राज्य हैं ये यूपी है, महाराष्ट्र है, बिहार है, पश्चिम बंगाल है और मध्य प्रदेश है। जो यूपी की जनसंख्या है ये उन्नीस दशमलव अंठान अंठानवे नाइन्टी एट करोड़ है दोस्तों। और आपको बता दें, अगर <coughs> विश्व में अगर यूपी की तुलना किया जाए तो दोस्तों ये ब्राज़ील को हटा करके यूपी विश्व का पांचवा, अगर यूपी को देश बना दिया जाए तो विश्व का पांचवा सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश क्या है आपका ये होगा कौन? ब्राज़ील, ठीक है ना। तो इस प्रकार से सॉरी यूपी जो ब्राज़ील है इस समय। चलिए, तो यूपी आपका जनसंख्या की दृष्टि से विश्व में देशों में पाँचवें नंबर पर क्या है दोस्तों आता है, ब्राज़ील से भी अधिक जनसंख्या है यूपी की। चलिए वो अलग चीज़ है, वो बाद में जनसंख्या में अपन क्या करेंगे दोस्तों ये देखेंगे। यहाँ आप लोगों ने जो <coughs> देखा स्वाभाविक है आपका ये उत्तरी जिला मुरैना है, दक्षिणी जिला दोस्तों असीरगढ़ किला है, इसे दक्षिण का प्रवेश द्वार भी दोस्तों बोलते थे। दक्षिणी जिला बुरहानपुर है, पश्चिमी जिला अलीराजपुर, पूर्वी जिला दोस्तों ऊर्जा की राजधानी के आपका सिंगरौली है, ये आप लोग देख चुके हैं। मध्य प्रदेश के बीचों बीच कर्क रेखा गुजरती है, पंद्रह जिलों से है दोस्तों, और सब जानते हैं आप लोग ये कर्क रेखा मध्य प्रदेश को दो बराबर भागों में बांटती है। बाद में बताएंगे जो पूर्वी पठार है इसको दो बराबर भाग बांटती है, यहाँ जो मालवा का पठार उसको भी दो भागों में क्या करें दोस्तों बांटती है। कर्क रेखा नर्मदा नदी के समानांतर है दोस्तों, और नर्मदा नदी ये दो आपके ये जो ब्लॉक पर्वत हैं सतपुड़ा पर्वत और विंध्य पर्वत के बीच से नर्मदा घाटी दोस्तों क्या होती है, ये आपकी क्या होती है, ये बहती है। तो ये दोस्तों अपन ने क्या किया था, ये आज <coughs> मध्य प्रदेश की स्थिति और विस्तार देखने की क्या है कोशिश की है। यहाँ <coughs> थोड़ा सा आपको बता दें, कल हम आपको अगली क्लास में मध्य प्रदेश के जो अक्षांश और देशांतर स्थिति है दोस्तों वो पढ़ाएंगे, और <coughs> कैसे मध्य प्रदेश आपका पूर्वी देशांतर में है, कैसे उत्तरी अक्षांश में है, कैसे यहाँ सिंगरौली और आपका अलीराजपुर के बीच आपका लगभग चौंतीस मिनट यानी आधे घंटे का क्या है दोस्तों अंतर है, कैसे अरुणाचल प्रदेश और गुजरात के समय में दोस्तों दो घंटे का क्या है आपका अंतर है, क्यों अलीराजपुर में क्यों सिंगरौली में अलीराजपुर से आधे घंटे पहले सूर्योदय हो जाता है और क्यों अलीराजपुर में आधे घंटे के बाद दोस्तों क्या होता है सूर्य अस्त होता है, कहाँ से, यहाँ से। तो ये कैसे क्या डिफरेंस होता है ये भी दोस्तों कल चर्चा करेंगे अपन लोग, और हमारे साथ बनी रहे बने रहिएगा। कल का टॉपिक और आपका अच्छा है, मज़ेदार है, और कल आपका एक भूगोल का टॉपिक भी दोस्तों क्या है साथ में ये अक्षांश और देशांतर आप पे क्या है समाप्त हो जाएगा, और इसमें भारत और <coughs> मध्य प्रदेश का दोस्तों साथ में हम लेने की कोशिश करेंगे ताकि आपका ये हो जाएगा। हाँ, कल आप लोगों ने क्या किया था, हमने बताया था आपको कि देशांतर रेखाओं से समय <coughs> निर्धारित दोस्तों होता है। पृथ्वी पर 24 समय जोन है, ध्यान करिएगा, पृथ्वी पर के कितने हैं, 24 <coughs> समय जोन है, जिसमें जो सातवां समय जोन है दोस्तों साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा है, वो साढ़े बयासी पूर्वी देशांतर रेखा ये आईएसटी है, इंडियन स्टैंडर्ड टाइम है, इससे भारत का समय निर्धारित होता है। ये देखा भारत के <coughs> कल हमने आपको बताया था दोस्तों, ये भारत के पांच राज्यों से गुजरती है और मध्य प्रदेश के क्या है एकमात्र जिले आपके क्या है सिंगरौली से होकर क्या होती है आपकी ये गुजरती है कौन, साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा। ये चूँकि कल चर्चा अपनी हो चुकी थी, इसको कहते हैं आईएसटी यानी कि इंडियन स्टैंडर्ड टाइम। और भारत के पांच <coughs> राज्यों से होकर क्या होती है गुजरती है दोस्तों। वहाँ से पांच राज्यों में आपका ये यूपी <coughs> आता है, यूपी के बाद आपका दोस्तों ये मध्य प्रदेश आपका आता है, फिर इसके बाद आपका क्या है दोस्तों ये छत्तीसगढ़ <coughs> आपका आता है, और छत्तीसगढ़ के बाद आपका ये क्या कहें ये आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश भी दोस्तों क्या है आपका ये आता है। तो ये भारत ही क्या है दोस्तों ये <coughs> पांच राज्यों से क्या होती है दोस्तों ये आईएसटी आपकी क्या है ये ये गुजरती है। इसको थोड़ा सा क्या हल्का सा ये उड़ीसा है और आंध्र प्रदेश है, ये आपका क्या है थोड़ा सा ये देखिएगा। चलिए, तो ये आईएसटी जो भारत के पांच राज्यों से गुजरती है, मध्य प्रदेश के एकमात्र जिले सिंगरौली से होकर क्या होती है ये जाती है। तो कल ही इसको अपन देख चुके थे। अब इसके बाद जो मध्य प्रदेश की जो अक्षांश और देशांतर स्थिति है, ये थोड़ा सा दोस्तों बड़ा टॉपिक है। इसको भारत के संदर्भ में, मध्य प्रदेश के संदर्भ में, विश्व में ग्लोब बना के थोड़ा सा क्या है आपको बहुत अच्छे से क्लियर करना पड़ेगा, और साथ में टाइम का निकालना भी दोस्तों हम क्या करेंगे कल बताएंगे। तो स्वाभाविक है आपका आज का ये टॉपिक जो छोटा सा टॉपिक अपन लिया था मध्य प्रदेश की स्थिति और विस्तार दोस्तों आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा, और हमारे साथ बने रहिएगा। इस क्लास के पहले की फर्स्ट पार्ट है, जो पहला पार्ट है वो भी दोस्तों क्या अच्छे से देखिएगा। आपको हम विश्वास दिलाते हैं कि बेहतर तरीके से आपको क्या है समझ में आया होगा। और <clears throat> जब आपको थोड़ा सा मन लगा के इसको देखिएगा, समझने की चीज़ें क्या है ज़्यादा है, और आप हमारी अब क्लास आपको देखते रहोगे तो ये क्लियर है कि लगभग 90% तो आप रटना एमपी के है आपका ये भूल जाओगे, और आपका बेहतर तरीके से क्या हो जाएगा आपका ये रिवीजन हो जाएगा। तो दोस्तों अगली क्लास में पुनः आपसे मुलाकात होगी। इस क्लास में यहीं तक। आगे कल <coughs> भारत की सॉरी मध्य प्रदेश की स्थिति और विस्तार में फिर से ये आपका टॉपिक आगे बढ़ता रहेगा कल। इसी के साथ आज के लिए नमस्कार, जय हिंद।